प्यारे बच्चों, जमात पंजुम स्टैंडर्ड फिफ्थ की पहली ही नज़्म सॉन्ग वन यानी पहला गीत, इसे हम शुरू करेंगे समझना। तो आइए शुरू करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही दिलचस्प नज़्म ये होने वाली है। तो चलिए इसको लाइन बाय लाइन समझ लेते हैं और इसे हम साथ साथ में पढ़ते भी हैं। तो सबसे पहली लाइन जो यहाँ पर लिखी है, Good Morning Good Morning, यानी सुबह बखैर सुबह बखैर। देखिए, जब भी हम सुबह सवेरे किसी से मिलते हैं, एक नई दिन की शुरुआत हो रही होती है, सूरज निकल चुका होता है या निकल रहा होता है, उस टाइम पर जब हम किसी से मिलते हैं या मिलने के लिए जाते हैं तो हम उसको बोलते हैं Good Morning Good Morning, यानी आपकी सुबह अच्छी हो, आपकी सुबह बेहतर हो, सुबह बखैर, इस तरह से हम कहते हैं, जिसे सुप्रभात भी हम कह सकते हैं, राइट। दूसरी लाइन है the best to you this morning, the best to you this morning, ये सुबह तुम्हारे लिए बेस्ट हो, बेहतरीन हो, सबसे अच्छी हो। आज की जो सुबह हो, हम कितनी पॉजिटिविटी को, कितनी मस्बत बातों को यहाँ पर फैला रहे हैं, कितना अच्छा पैगाम हम दे रहे हैं सामने वाले को, यानी जिससे हम बात कर रहे हैं, जिससे हम खिताब कर रहे हैं, उसको हम बोल रहे हैं the best to you this morning, ये सुबह तुम्हारे लिए बेहतरीन हो। इसी तरह से how are you, how are you, तुम कैसे हो, तुम कैसे हो, यानी हम उससे पूछ रहे हैं हाल चाल, उसका हाल अहवाल हम उससे पूछ रहे हैं, <clears throat> उससे दरियाफ्त कर रहे हैं कि तुम कैसे हो, तुम कैसे हो, ये भी तो बताओ। तो अंग्रेज़ी में अगर हमें किसी से पूछना है कि तुम कैसे हो या तुम्हारा हाल क्या है, तो हम अंग्रेज़ी में उसको इस तरह से पूछेंगे, how are you, यानी तुम कैसे हो। हाउ यानी कैसे, आर यानी हो, यू यानी तुम, तुम कैसे हो। तो वो क्या जवाब दे सकता है, I am fine, मैं ठीक हूँ, राइट। इस तरह से वो जवाब दे सकता है। लेकिन यहाँ पर हमारा सॉन्ग वन शुरू है, तीन लाइन हमने समझ ली है, चौथी लाइन देखते हैं। I hope you are feeling fine, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम बहुत अच्छे हो, फाइन हो, अच्छे हो, ठीक हो, सही सलामत हो, राइट, आफियत से हो। तो अगर हम उसको ये उम्मीद कर रहे हैं, I hope यानी मैं उम्मीद करता हूँ या मैं उम्मीद करती हूँ, इफ ए, अगर एक लड़की बोल रही है, if a girl is speaking then it means के मैं उम्मीद करती हूँ, and if a boy is speaking then हम कहेंगे कि मैं उम्मीद करता हूँ you are feeling fine. Feeling यानी महसूस कर रहे हो, टू फील यानी महसूस करना, you are feeling तुम महसूस कर रहे हो, फाइन बेहतर, अच्छा, पुरसुकून, इत्मीनान के साथ में, ये सारे मतलब इसके हो सकते हैं। यानी मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम अच्छा महसूस कर रहे हो। <clears throat> पहले हमने उनसे सवाल किया how are you, यानी तुम कैसे हो। I hope you are feeling fine, मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम बहुत ही बेहतर, बहुत ही अच्छा महसूस कर रहे हो। और आखिरी लाइन में यहाँ पर लिखा है And happy all the time. तो ये भी होप है, ये भी उम्मीद है, यानी जो पूछने वाला है वो सवाल तो पूछ रहा है, लेकिन कितनी पॉजिटिविटी उसके अंदर मौजूद है कि वो एक उम्मीद ये लगा रहा है कि जिससे पूछा जा रहा है तो वो फाइन भी होगा और and happy all the time, और वो हर वक्त खुश रहेगा। तो ये ना सिर्फ उम्मीद है बल्कि ये एक दुआइया कलमा भी है। दुआइया कलमात यहाँ पर लिखे हैं कि हम सामने वाले के लिए दुआ भी कर रहे हैं कि वो फ़ाइन हो, अच्छा हो, हैप्पी हो, खुश हो। तो इस तरह की ये बेहतरीन नज़्म है। I hope कि आपको ये समझ में आ गई है। Thank you.